आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ कि जो BiggBoss की आवाज़ देते हैं तो क्या वो बीच-बीच में घर में आते हैं या सौ दिनों तक वहीं रहते हैं और किस तरह से चलता है BiggBoss, किस तरह से मैनेज करते हैं BiggBoss को, ये सब आज मैं आपको बताऊंगी और किसकी होती है वॉइस वो भी। तो आपको ऐसा लगता होगा कि सौ दिनों तक या चार महीनों तक BiggBoss वहाँ पर नहीं रह सकते क्योंकि उनकी भी अपनी लाइफ है, वो आते जाते होंगे। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। BiggBoss की आवाज़ जिनकी है यानी अतुल कपूर साहब, विक्रम सिंह साहब की होती है यहाँ पर आवाज़, यानी दो लोग मिलकर देते हैं BiggBoss में आवाज़, लेकिन रहते हैं ये लोग परमानेंट वहीं, यानी जब BiggBoss चालू होने वाला होता है उसके एक मंथ पहले आ जाते हैं अतुल साहब घर में और वो पूरा एक महीना एक्स्ट्रा रहते हैं घर में। घर की हर एक चीज़ को यूज़ करते हैं, हर एक चीज़ को बारीकी से देखते हैं, हर एक कैमरा के एंगल उन्हें पता चलते हैं, हर एक चीज़ को बारीकी से देखा जाता है। उसके वन मंथ बाद चालू होता है BiggBoss. और आपको मैं ये भी बता दूं कि चार महीने तक जब तक रहते हैं अतुल साहब घर के अंदर, तब तक उनके पास कोई फ़ोन, किसी तरह की कोई डिवाइस नहीं होती है जिससे वो अपने घर वालों को भी संपर्क कर सकें। इनफैक्ट उनके बारे में किसी को कुछ भी पता नहीं होता है, ज़्यादातर लोगों को, कि वो इस समय कहाँ हैं। वो चार महीने तक किसी के भी संपर्क में नहीं रहते हैं और अपने घर वालों को भी नहीं बताते हैं कि वो कहाँ हैं और ना ही वो किसी से बात करते हैं। हाँ, उनके घर वालों को सिर्फ जानकारी होती है कि वो सेफ प्लेस पर हैं, पर वो नहीं बताते हैं कि वो किस काम से और कहाँ पर हैं। इतना ज़्यादा सीक्रेटली वो घर के अंदर रहते हैं चार महीनों तक, क्योंकि आपने देखा होगा कि अगर आधी रात को भी कोई चीज़ हो जाती है घर के अंदर, कोई घटना, तो BiggBoss की आवाज़ फट से आती है कि आप माइक पहन लीजिए, आप यहाँ बैठ जाइए, आप लड़िए मत, आप ऐसा कीजिए। तो आपको क्या लगता है कि वो आवाज़ एकदम से कैसे आ जाती है आधी रात को या कभी भी एकदम से आ जाती है? तो वो इसीलिए आ जाती है कि BiggBoss house के अंदर परमानेंट रहते हैं BiggBoss, तब जाकर चार महीनों में ये कंप्लीट होता है शो। तीन महीने का होता है शो और एक महीने पहले आते हैं BiggBoss खुद घर के अंदर। तो ये थी मेरी आज की न्यूज़ आपके लिए। I hope कि आपको बहुत ही इंटरेस्टिंग लगी होगी और अगर लगी है तो मेरे चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, वीडियो को कर दीजिए लाइक और मुझे कमेंट करके बताइए कि आपको पहले पता था कि BiggBoss की आवाज़ किसकी है और या फिर नहीं पता था, और आपको जानकर कैसा लगा कि BiggBoss इतने समय तक घर के अंदर रहते हैं और अपने काम को इतने डेडिकेशन से पूरा करते हैं। Till then bye bye.